अडियो भक्रतुंद महाकाय, खोटी सुर्य साप्रह, निर्विगिनम् कुर्मी देव, सर्वे खाले सुसर्वदा। कृष्णाय वासु देवाय, हरये परमात्मने, पनतक्लेस नानसाय, गुविंदाय नमो नमा, यादेवी सल्व भूते सु क्रिपारू पीन संस्तिता, नमस्तसे, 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 नमो, नमः, बुझे सब्दे प्रग्मार की जै, बड़े प्रेम से पुरिय श्री रादारानी सरकार की जै, प्रिय भक्तों, बगवान, निर्गुन, निराकार होते हुएगी, भक्तों के हेतों, सबुन साकार बनकर, भक्तों के हेतों ही क्रिपा करते हैं, सचिदानन्द सरू, अपने भक्तों के कस्ठों का निवारन करते हैं, और अपने भक्तों का मान भी बढ़ाते हैं, आज की कत्वा में यही आश्र है, नर्सी भक्त को तो आप जानते ही होंगे, नर्सी भक्त गुजरात परदेश के जुना गड़ काउं के रहने वाले थी, उनके माता पिता, जब वो छोटी हवस्ता में थे उनके माता पिता स्वर्गवासी होगे तब उनका पालन पोशन उनके भाई ने किया, भाई ने किया, लेकिन वो उनसे मन से ज़्यादा प्रेम लगन नहीं करते हैं, एक देन नर्सी जी बाहर से घुनते हुए आये, और आकर अपनी भाई से उनने जल मागा, भाई ने ये नहीं देखा कि देवर बहुत प्यासा है, और वो उनको रुटा ताने मारने लगी, वड़ी कमाई करके आयो तो तुम्हें पानी पिलाओं करें, ऐसे भाई के कटू वचन सुनकर के, उनका मन काप गया, उनको गहरी चोट लग गयी, उनके मन में एक घाव हो गया, और वो बिना कुछ कही ही घर से बाहरा ले, नगर के बार एक शिवाले था जहां वो साथ दिन तक भूखे प्यासे पड़े रहे, भगवान शिव ने देखा और बोले की हे भाई, तुम चाहते क्या होते हैं, नर्सी जी कहते हैं, की आपकी मैं सबसे प्रिये वस्तु चाहता हूं, शंकर जी ने कृपा की और रास राशेश्वर भगवान की रास की एक जहांकी परदान कर दे, बस फिर क्या था, नर्सी जी रास राशेश्वर जी के हो गए, रास राशेश्वर जो स्वें भगवान श्री किशन थे, अब बार बार नर्सी जी प्रभू, की रास लीला जहांकी देखने को उस्सु कोने लगे, उनका मन करने लगा, कुछ समय के प्रश्चा उनका विवा हो गया, लेकिन भगवान के दर्शन की लालसा ने वे तीतों का ब्रहन करने लगे, संतों के साथ रहना, किसी भी वस्तों के अंदर जादा ध्यान के इंद्रित नहीं करना, मन नहीं लगाना और उनने अपना वेश भी साथू जैसा बना लिया, जो उनकी जाती के बंदू बांतव थे, साथू भेश को देख कर वो उनसे गरना करने लगे, और उनकों गिराएं का लजजित करने का भी परियास करने लगे, जिस्टा करने लगे, एक समय की बात, तीर्थ आतन, यानि तीर्थ यात्रा करते हो वे कुछ संत गाउं में पदारे, यात्रियों ने गाउं के लोगों से पूछा, कि हे भाई, कि यहां कोई मात्मा माहजन है, जो द्वारका के लिए हुंडी करते हैं, लोग नरसी जी से इर्शय करते थे, कुछ दुस्त जन बूले, यहां एक नरसी महाराज रहता है, आप उनके पास जाओ, उनसे आप कहे दिना, आपका सारा कारे सारी मुश्ता बुझा रहता, सभी संद नरसी जी के घर पहुंच रहता, नरसी जी ने उनका सत्कार किया, सेवा की उनकी लिए उनकी आगे हाथ जोड के प्राक्ना थी, संतों ने साथ सो रुद्गा एक डेहर लगा दिया, डेहरी लगा दिया पैसों की, और कहने लगे हमें द्वारका के लिए एक हुंडी लिख दे लिए, हुंडी का अर्थ होता है कि पैसे को ट्रास्फर करना, नरसी जी अब समझ गए कि इनको किसी ने बैका दिया है, किन्तु संतों की सेवा के उबिश्य से उन्होंने हुंडी लिख दी, और कहे दिया कि हमारे जो आड़तियां हैं वो सावल शाह है, द्वारका पहुंचकर आप उनसे अपनी हुंडी अपना धन ले ले लेगा हुंडी जब संत महाजन द्वारका पहुंचे, उन्होंने उनको सावल साहय को बहुत ढूडा, उन्हें सावल साहय नाम का कोई भी सेट नहीं मिला, दुकी होकर सभी संत नगर के बाहर आकर बैठ गए, इधर भगवान श्री क्रिशन जी भक्तों की लाज को रखने वाले, सावलिया महाजन का रूपधारन कर लिया, और कंदे पर एक थैली रखकर और संतों के समक्ष प्रकड़ों गए, और कहने लगे कि दर्शेजी की हुंडी किसके पास है, किरपा करके हुंडी देके अपना धन ले लो, संत बूले कि अच्छे आ गए आप तो, हम तो ढूंड ढूंड कर आपसे ठक गए, आपको हार गए, यहां आपके ठक के बैट गए, सावलिया जी ने कहा कि, हे भाई, मैं बड़ा शर्मनदा हूं, आपको रुपया मिलने में जो विलंब हुआ है, उसके लिए मैं तुम से शमा मांगता हूं। संतों ने अंदर्जी जी को एक धन्यवाद पत्र लिखा, तो प्रिय भक्तों, इस प्रकार से सरवेश्वर भगमा, भक्तों के कारे पूरे कर देते हैं, उनकी लाज रख लेते हैं, और साकार भूप से भी कई बार प्रवट हो जाते हैं, हम उनको पहचाद नहीं पाते हैं। हमारे जीवन में भी कई बार ऐसे व्यक्त ही आ जाते हैं, कि दुख संकट की गड़ी में वो प्रमात्मा के रूप होते हैं, हमारे कारे बना गड़ेते हैं, हमारे संकट हर लेते हैं, हमारे दुख हर लेते हैं, हमें हिम्मत दे लेते हैं। बड़े प्रेम से बोड़े शृरी वरिन्दावन बाके विहारी लाल की जय हो।